हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो अगर आप MA 3rd semester का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो देखिए इसमें हम लोग पहला पेपर लेकर आए हैं समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ का है, यूनिट वाइज इसको हम लोग लेकर आए हैं। तो इस सिलेबस के अकॉर्डिंग चार यूनिट है, जिसमें कि चार यूनिट में हम लोग चार क्वेश्चन लेकर आए हैं, जो कि इसमें जितने भी एग्जाम में हुए रहेंगे वे तो उसी पैटर्न में कई क्वेश्चन रहेंगे, जो कि उसमें से कुछ क्वेश्चन कुछ आंसर उसमें रहेंगे जो कि आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं इसके लिए वीडियो बना के लेके आ रहा हूँ, समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य है, और इसमें तीन वीडियो और भी बना दिए जाएंगे। तो ये पहला पेपर है। तो देखिए शुरू करने से पहले बस इसको एक ही है रिक्वेस्ट कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देखिए पहले यूनिट में क्वेश्चन आएगा। समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य की परिभाषा देते हुए समाजशास्त्र में अपनाए जाने वाले प्रमुख परिप्रेक्ष्य एवं उपागम का वर्णन कीजिए। और या तो ऐसे क्वेश्चन आएगा, दूसरा क्वेश्चन, या तो सामाजिक परिप्रेक्ष्य से आप क्या समझते हैं और इसकी प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। या क्वेश्चन ऐसे पूछेगा अथवा करके कि समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य क्या है, समाजशास्त्री समाजशास्त्र के प्रमुख परिप्रेक्ष्यों के संक्षेप में विवेचना कीजिए। या तो समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य क्या है, इसकी प्रमुख विशेषताओं के बारे में बताइए। तो या विशेषताएं पूछ ले या परिप्रेक्ष्य क्या है तो उसके बारे में यहाँ पर लिखा लिखेंगे आप। कैसे भी करके घुमा फिरा के क्वेश्चन ऐसे ही पूछेगा। तो आंसर शुरू करेंगे इसमें। देखिए यहाँ पर आंसर भले ही लंबा हो जाएगा लेकिन आपको लिखना थोड़ा ही रहेगा। तो समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य अर्थ एवं परिभाषा। देखिए पहले क्या होता है कि समाज परिप्रेक्ष्य मतलब होता है किसी भी चीज़ को सीन थ्रू करना, मतलब किसी चीज़ को देखना, ऊपर से नीचे को, ऊपर से लेकर नीचे तक देखना बोलते हैं सीन थ्रू, उसे बोलते हैं परिप्रेक्ष्य। और किस नज़रिए से देख रहे हैं, तो समाज के नज़रिए से देख रहे हैं, अर्थशास्त्र के नज़रिए से देख रहे हैं, या गणितीय नज़रिए से देख रहे हैं, इंग्लिश हिंदी साहित्य, तो ये सब, तो इसमें समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य देखना है, समाज के नज़रिए से देखना है। तो देखिए यहाँ पर परिप्रेक्ष्य को अंग्रेजी में पर्सपेक्टिव कहते हैं। पर्सपेक्टिव लैटिन भाषा के पर्सपेक्ट से बना है, जिसका अर्थ सीन थ्रू। देखिए यहाँ पर है ना सीन थ्रू, अर्थात ऊपर से नीचे तक देखना होता है। परिप्रेक्ष्य का अर्थ एक सिरे से दूसरे तक सिरे तक देखना या निरीक्षण करना है। तो किसी भी चीज़ को ऊपर से नीचे तक देखना परिप्रेक्ष्य कहलाता है, ठीक है। इसको आप चाहे जैसे भी आप अपने भाषा में चाहे जैसे भी लिख सकते हैं, जरूरी नहीं कि जिसमें इसमें लिखा हो तो इसी में लिखेंगे। देखिए समाज सामाजिक विज्ञानों में इसका अर्थ प्रारंभ से अंत तक अन्वेषण करना है। जब कोई वैज्ञानिक अपने विषय के विशिष्ट उद्देश्य को समाविष्ट करते हुए किसी तथ्य, घटना या सामाजिक यथार्थ का अध्ययन विशिष्ट दृष्टिकोण से करता है तो वह उस विषय का परिप्रेक्ष्य कहलाता है। थियोडोरसन एवं थियोडोरसन के अनुसार मूल्य, विश्वास, अभिवृत्ति एवं अर्थ व्यक्ति को संदर्भ एवं दृष्टिकोण उपलब्ध कराते हैं, जिनके अनुसार यह परिस्थिति का निरीक्षण या अवलोकन करता है परिप्रेक्ष्य कहलाता है। तो ये किसके अनुसार है? थियोडोरसन एवं थियोडोरसन के अनुसार। मान लीजिए परिभाषा पूछा तो किसी के अनुसार डालेंगे तो थियो, थियोडोरसन याद कर लीजिए, उनके अनुसार ये परिभाषा याद कर लीजिए।
किसी बिंदु के दृष्टिकोण, मानदंड या अवधारणाओं की व्यवस्था को लेकर कोई व्यक्ति या समूह अपने अनुभव, ज्ञान तथा व्याख्याओं को संगठित करता है, उसे ही संदर्भ परिधि कहा जाता है। गुडे एवं हार्ट के अनुसार परिभाषा देखिए तो किसी भी घटना, स्थिति या वस्तु का अलग अलग प्रकार से अध्ययन किया जा सकता है। किसी भी विषय या विज्ञान की परिभाषा, अध्ययन का क्षेत्र और इसकी प्रकृति, सिद्धांत, अवधारणाएं आदि उसके परिप्रेक्ष्य को तय करती है। प्रत्येक प्रत्येक विज्ञान में घटना के केवल एक पक्ष पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। सभी वैज्ञानिक अपने अपने विषय के विशिष्ट परिप्रेक्ष्य को दृष्टि में रखकर किसी एक ही घटना का अध्ययन करते हैं। अब देखिए उपयुक्त परिभाषा के अनुसार में कहेंगे कि आप समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य में समाजशास्त्री सामाजिक क्रियाओं, सामाजिक समूहों, सामाजिक संबंधों, संस्थाओं, सामाजिक व्यवस्था परिवर्तन आदि को वैज्ञानिक दृष्टि से कार्यकरण संदर्भ में देखने का प्रयास करता है। समाजशास्त्र द्वारा नए नए विषयों या क्षेत्रों को अपने अध्ययन में सम्मिलित करने का कारण है कि समाजशास्त्री सामाजिक व्यवस्थाओं और उनके अंतः संबंधों के अध्ययन से संबंधित होता है। समाजशास्त्र की मान्यता है कि प्रकृति में हर जगह व्यवस्था, समाजशास्त्र मनुष्य के सामाजिक जीवन में विद्यमान इसी व्यवस्था को खोजने और उसके यथार्थ को व्यक्त करने का प्रयोग करता है। उपागम, उप, यहाँ पे उपागम के बारे में है तो उपागम का तात्पर्य किसी परिस्थिति, घटना या वस्तु स्थिति के संबंध में प्रकट या अप्रकट मान्यताओं के मान्यताओं का संघात होता है, जो कि वैज्ञानिक अध्ययन का आधार बनता है। उपागम एवं बौद्धिक रचना की प्रकृति की अवधारणा है जिसके द्वारा किसी सामाजिक या भौतिक परिस्थिति का विश्लेषण किया जा सकता है। वे सामाजिक या भौतिक परिस्थितियाँ भौतिक परिस्थितियाँ वास्तविक हो सकती हैं अथवा काल्पनिक। उपागम का शाब्दिक शाब्दिक अर्थ अप उप उपागम उप आगमन होता है। देखिए यहाँ पर है ना, उप आगमन अर्थात वास्तविकता के नज़दीक ले जाना, ले आना है। उपागम को किसी समस्या का अध्ययन करने की उप करने की विधि या उपाय भी कहा जा सकता है, जिसके आधार पर समस्या का विश्लेषण किया जा सके। समाजशास्त्र के अंतर्गत विभिन्न प्रक्रियाओं, परिस्थितियों या चरों का अध्ययन अनेक उपागमों के द्वारा किया जाता है। प्रत्येक उपागम उस विशिष्ट समस्या जिस जिसका कि उसके द्वारा अध्ययन किया जा रहा है कि विशिष्ट पहलू पर अधिक बल देता है। डेविस एवं लेविस ने अपने पुस्तक मॉडल ऑफ पॉलिटिकल एनालिसिस को उपागम का प्रतिरूप मॉडल कहना अधिक उचित माना है। तो उसके बाद अब यहाँ पर आगे देखेंगे तो आता है इसका इसके विशेषताएं के बारे में, जो कि पूछा पूछा भी हुआ था। तो समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य, उपागम एवं उसकी विशेषताएं। तो समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य और उपागम किसी परिस्थिति, प्रक्रिया अथवा इकाई के व्यवहार के बारे में आनुभविक सिद्धांत बनाने के लिए निर्मित कुछ सैद्धांतिक उप उपकल्पनाएँ हैं उपकल्पनाएँ हैं जो अनुसंधानकर्ता को विशिष्ट नजरिया प्रदान करती है और उनका अध्ययन के समय मार्गदर्शन करती है। समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य एवं उपागम में अग्रलिखित प्रमुख विशेषताएं पाई जाती हैं।
जैसे कि वैज्ञानिक प्रकृति, तो वैज्ञानिक प्रकृति में समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य एवं उपागम की प्रकृति समन्वयात्मक और है, अर्थात इनकी सहायता से हमें सामाजिक यथार्थता को वैज्ञानिक ढंग से समझा समझ सकते हैं। समन्वयात्मक प्रकृति, तो समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य, समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य एवं उपागम की प्रकृति समन्वयात्मक है, अर्थात यह इस बात पर बल देते हैं कि समाज के विभिन्न भाग परस्पर संबंधित हैं और यदि किसी एक भाग में परिवर्तन होता है तो उसका प्रभाव पूरे समाज पर पड़ता है। अतः समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य व उपागम समाज के समन्वित अध्ययनों पर बल देते हैं। नेक्स्ट है वस्तुनिष्ठता। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य एवं उपागम समाजशास्त्री को निष्पक्ष एवं वस्तुनिष्ठ रूप से अध्ययन करने में सहायता प्रदान करते हैं। किसी भी विषय में वस्तुनिष्ठ अध्ययनों का होना उस विषय के विकास के लिए आवश्यक है। अतः समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य एवं उपागम समाजवाद के समाजवाद के विकास में सहायता प्रदान कर रहे हैं। नेक्स्ट है विश्लेषणात्मक प्रकृति। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य एवं उपागम हमें सामाजिक परिस्थितियों, घटनाओं एवं प्रक्रियाओं को समझने में ही सहायता प्रदान नहीं कर नहीं करते, बल्कि उनके विश्लेषण में भी सहायता प्रदान करते हैं। बिना विश्लेषण के किसी भी विषय में सिद्धांतों का निर्माण नहीं किया जा सकता। सही बात है, बिना विश्लेषण के कोई भी कार्य का कैसे ही कर सकते हैं, तो बिना विश्लेषण के किसी भी विषय में सिद्धांतों का निर्माण नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट है व्यापक व्यापकता एवं खुलापन, मतलब विस्तार के बारे में कर रहा है कि कुछ खुलापन रहे, तो व्यापकता एवं खुलापन। समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य एवं उपागम की एक अन्य विशेषता व्यापकता और खुलापन है। समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य एवं उपागम समन्वित होने के साथ साथ अत्यंत व्यापक एवं खुले भी हैं, क्योंकि इनके द्वारा जीवन के सभी पक्षों का समग्र रूप से अध्ययन किया जाता है। फिर इसमें नेक्स्ट टॉपिक है कार्यकरण, टॉपिक नहीं उसी में है, कार्यकरण संबंधों पर बल। तो समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य एवं उपा, उपागम की प्रकृति कारणात्मक होती है, अर्थात इनके द्वारा सामाजिक घटनाओं के कारणों तथा परिणामों का अध्ययन किया जा सकता है। समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य और उपागम समाजशास्त्र को अन्य सामाजिक विज्ञानों में एक ओर तो पृथक करते हैं तो दूसरी ओर समाजशास्त्र के इन परिप्रेक्ष्यों के उपागमों में राजनीति राजनीति शास्त्र, मानव शास्त्र, मनोविज्ञान एवं इतिहास में अपनाए जाने के कारण सामाजिक विज्ञानों में अंतर्वैश्विक परिप्रेक्ष्य का का भी विकास हुआ है और विभिन्न सामाजिक विज्ञान परस्पर नज़दीक आए हैं। अब हम समकालीन समाजशास्त्रीय अनुसंधान में प्रचलित कुछ सर्वमान्य परिप्रेक्ष्यों एवं उपागमों व पद्धतियों के संक्षेप में वर्णन करेंगे। तो ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य देखिए, यहाँ पर यहाँ पर ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य है। तो ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य का समाजशास्त्रीय अध्ययनों में अनुपम घटनाओं एवं परिस्थितियों को समझने के लिए आ, उनके सॉरी समझने के लिए अनेक विद्वानों ने प्रयोग किया है। इसमें घटनाओं अथवा परिस्थितियों का अध्ययन करने अध्ययन उनको विशेष प्रारंभिक दशाओं का पता लगाकर किया जाता है। बोटोमोर के अनुसार ऐतिहासिक व्याख्या, जो कि ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य का मुख्य उद्देश्य है, का अभिप्राय उन प्रारंभिक परिस्थितियों का वर्णन करता है जो कि विशेष घटना को जन्म देती हैं। तो उनके अनुसार यहाँ पर देखेंगे तो उनके अनुसार सामाजिक विज्ञानों जिनमें समाजशास्त्र एक है में वैज्ञानिक व्याख्या ऐतिहासिक व्याख्या के बिना अधूरी है। ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य सामान्यतः ऐतिहासिक सामग्री या द्वैकीय प्रलेखों में संकलित आंकड़ों का ही उपयोग किया जाता है, किंतु अनुसंधान अनुसंधानकर्ता प्रारंभिक सॉरी प्राथमिक आंकड़ों द्वारा इनकी प्रारंभिकता की जांच कर सकता है। ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य द्वारा सामान्यतः उत्पत्ति एवं विकास संबंधी अध्ययन हो किए जा सकते हैं तथा अनुपम घट घटनाओं के अध्ययन के कारण यह सामान्यीकरण में अधिक सहायक नहीं है। समाजशास्त्र में Auguste Comte, Herbert Spencer, L T how Hobhouse, Karl Marx, Max Weber, C Wright C Wright Mills, Raymond Aron आदि आदि विद्वानों ने इसका प्रयोग अपने अध्ययनों में किया है, जबकि मानव शास्त्र मानव शास्त्र में रेडक्लिफ ब्राउन ने इसका प्रयोग किया है। और दूसरा टॉपिक है संरचनात्मक प्रकारात्मक परिप्रेक्ष्य। तो संरचनात्मक प्रकार प्रकारात्मक परिप्रेक्ष्य आज मानव समाजशास्त्री और समाजशास्त्रीय अध्ययनों एवं अनुसंधानों में प्रयोग किया जाने वाला एक प्रमुख परिप्रेक्ष्य है। इस परिप्रेक्ष्य का विकास मुख्य रूप से उदा उद्विकासवादी ऐतिहासिक एवं तुलनात्मक परिप्रेक्ष्यों की सीमाओं का दूर करने के सीमाओं को दूर करने के लिए किया गया है तथा इसमें पर्याप्त सफलता भी मिली है। संरचनात्मक, अब यहाँ पे है संरचनात्मक, तो देखिए प्रकारात्मक परिप्रेक्ष्य इकाई का विश्लेषण करने की वह पद्धति है जिसमें यह देखने का प्रयास किया जाता है कि इकाई के विभिन्न अंग या भाग कौन से हैं, वे किस प्रकार से व्यवस्थित हैं तथा प्रत्येक अंग संपूर्ण इकाई की निरंतरता एवं अस्तित्व बनाए रखने के लिए क्या भूमिका निभा रहे हैं। सरल शब्दों में यह कहा जा सकता है कि यह परिप्रेक्ष्य संपूर्ण इकाई की इकाई का उसकी संरचना एवं प्रकार के आधार पर वैज्ञानिक ढंग से विश्लेषण करने की एक पद्धति है। इसका उद्देश्य इकाई का निर्माण करने वाले चार निर्माण करने चाले अंगों या भागों का पता लगाना तथा इन अंगों के स्थान, स्थिति एवं प्रकार्यात्मक संबंधों का पता लगाना है। समाजशास्त्र में इस परिप्रेक्ष्य के साथ स्पेंसर, दुर्खिम, मर्टन, पार्सन्स तथा लेवी जैसे विद्वानों के नाम तथा मानवशास्त्र में रेडक्लिफ, नाउन और मेलिनोव्स्की, नॉडल, फोर्ट्स तथा फ्रिथ इत्यादि विद्वानों के नाम जुड़े हैं।
तीसरा है तुलनात्मक परिप्रेक्ष्य। मानव शास्त्र का सर्वोत्तम परिप्रेक्ष्य समझा जा रहा है। दुर्खिम पहले समाजशास्त्री हैं जिन्होंने इस परिप्रेक्ष्य का विधिवत प्रयोग अपने आत्महत्या के अध्ययन में किया। तुलनात्मक परिप्रेक्ष्य में दो घटनाओं, परिस्थितियों, संस्थाओं अथवा समाजों इत्यादि की तुलना की जाती है। तुलना के पश्चात जो अंतर एवं समानताएँ दिखाई देती हैं उनके आधार पर घटनाओं एवं परिस्थितियों के समझने का प्रयास किया जाता है। इकन मिसल के अनुसार इकन मिसल के अनुसार तुलनात्मक परिप्रेक्ष्य उस पद्धति को कहते हैं जिसमें भिन्न भिन्न समाजों अथवा एक हो समाज समाज के भिन्न भिन्न समूहों की तुलना करके यह बताया जा सके कि उसमें समानता है अथवा नहीं, और यदि है तो क्यों। इमाइल दुर्खिम तथा मैक्स वेबर तुलनात्मक परिप्रेक्ष्य का प्रयोग करने वाले प्रमुख समाजशास्त्री माने जाते हैं। यद्यपि यह परिप्रेक्ष्य उपकल्पनाओं के निर्माण, विश्लेषणात्मक अध्ययनों तथा सामान्यीकरण में सहायक है, फिर भी इसके प्रयोग में अनेक सावधानियाँ रखनी पड़ती है। दुर्खिम के अनुसार इसके द्वारा हम केवल एक ही समाज की एक ही समाज के भिन्न भिन्न इकाइयों का समान स्तर विकास वाले समाजों तथा एक ही घटनाओं के भिन्न समाजों में तुलना कर सकते हैं। चौथा है चौथा टॉपिक है एथनो मैथोडोलॉजी। पिछले पंद्रह से बीस वर्षों में सामाजिक घटनाओं का अधिक यथार्थ रूप तथा वास्तविकता का प्रत्यक्ष एवं निकटता का अध्ययन करने के लिए इस नवीन परिप्रेक्ष्य का निर्माण किया गया है तथा इसने अनेक परंपरागत परिप्रेक्ष्यों, विशेष रूप से संरचनात्मक प्रकारात्मक परिप्रेक्ष्य की मान्यताओं को चुनौती देना शुरू कर दिया है। हेराल्ड गार्फिंकल का नाम इस परिप्रेक्ष्य के साथ मुख्य रूप से लिया जाता है। यह परिप्रेक्ष्य मानवीय व्यवहार के उन पक्षों का अध्ययन करने पर बल देता है जो व्यक्ति की दैनिक क्रियाओं एवं व्यवहारों से संबंधित है। इसमें मुख्य रूप से तीन पहलू पहलू हैं: दैनिक जीवन की सामान्य क्रियाएं और भाषा की भाषा का सामाजिक पक्ष तथा सामाजिक प्रतिमानों का व्यवहारिक व्यवहारिक पक्ष के अध्ययन को विशेष महत्व दिया जाता है। पांचवा पॉइंट है सांख्यिकी परिप्रेक्ष्य। तो देखिए, अगर मैं इसमें यहाँ पर कुछ पॉइंट इसमें लिखवा रहा हूँ या बता रहा हूँ आपको, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको इसमें पूरा लिखना है। आप इसमें कुछ कुछ ना कुछ पॉइंट काट सकते हैं। बस आपको अगर 500 वर्ड में लिखना है, 600 वर्ड में, 1000 वर्ड में लिखना है, तो आपको बस उतना ही वर्ड लिखना है, पूरा नहीं लिखना है। तो सांख्यिकी परिप्रेक्ष्य किसको कहेंगे? सांख्यिकी परिप्रेक्ष्य परिणात्मक अध्ययनों से अधिक उपयोगी दृष्टिकोण है। इससे प्राप्त आंकड़ों का विश्लेषण अधिक यथार्थ और वैज्ञानिक रूप से किया जाता है। लोविट के अनुसार सांख्यिकी परिप्रेक्ष्य के अंतर्गत किसी घटना की व्याख्या, विवरण एवं तुलना के लिए संख्यात्मक तथ्यों का संकलन, वर्गीकरण एवं सारणीयन किया जाता है। इसकी प्रकृति परिणात्मक अथवा विवेचनात्मक विवेचनात्मक होती है तथा यह विस्तृत क्षेत्र में विशाल समूह का अध्ययन करने में सहायक है, क्योंकि यह वैज्ञानिक विश्लेषण पर आधारित है। अतः इसके द्वारा किए गए अध्ययनों में अधिक निश्चितता, परिशुद्धता, विश्वसनीयता तथा स्पष्टता पाई जाती है और साथ ही साथ नहीं साथ ही सामान्यीकरण भी संभव है। समान साथ ही, ठीक है। छठवां देखिए, तो छठवां दे, देखेंगे तो संघर्षात्मक परिप्रेक्ष्य है। संघर्षात्मक, तो संघर्षात्मक परिप्रेक्ष्य द्वारा समाज में पाए जाने वाले तनाव व संघर्ष का विश्लेषण किया जाता है। इसके समर्थक हमारा ध्यान इसके समर्थक हमारा ध्यान इस बात की ओर आकर्षित करते हैं कि आधुनिक समाज तनाव व संघर्ष से आक्रांत है और सामाजिक जीवन में सामान्य सहमति न होकर असहमति, प्रतिस्पर्धा एवं तथा स्वार्थों में संघर्ष की प्रधानता होती जा रही है। डेहरेनफोर्ड के अनुसार संघर्ष परिप्रेक्ष्य की संघर्ष परिप्रेक्ष्य संघर्ष परिप्रेक्ष्य की यह विशेषता है कि इसके समर्थक यह स्वीकार करते हैं कि प्रत्येक समाज का सदा परिवर्तन की प्रक्रियाओं के अधीन रहता है तथा सामाजिक परिवर्तन सर्वव्यापी है। साथ ही प्रत्येक समाज सदा मतभेद तथा संघर्ष प्रदर्शित करता है और समाज का प्रत्येक तत्व इसके विघटन एवं प्रवर्तन के लिए योगदान देता है। फिर यहाँ पर देखेंगे प्रयोगात्मक परिप्रेक्ष्य। तो प्राकृतिक विज्ञानों में अनुसंधान मुख्य रूप से प्रयोगात्मक परिप्रेक्ष्य या प्रयोगशाला परिप्रेक्ष्य द्वारा किया जाता है। इस परिप्रेक्ष्य में किन्हीं निश्चित विद्वान सिद्धांतों या दशाओं के अंतर्गत अध्ययन वस्तु को सामने रखकर उसका अध्ययन किया जाता है। सामाजिक विज्ञानों में सामाजिक विज्ञानों में भी प्रयोगात्मक परिप्रेक्ष्य का प्रयोग किया जाता है। यह अधिक सामान्य परिप्रेक्ष्य नहीं बन पाए हैं क्योंकि सामाजिक घटनाओं का नियंत्रण रखना संभव नहीं है। साथ ही सामाजिक विज्ञानों की विषय वस्तु को प्रयोगशाला की सीमाओं में बांधा नहीं जा सकता है। प्रयोगशाला परिप्रेक्ष्य में अध्ययन सामग्री को दो समूहों में विभाजित किया जा सकता है, नियंत्रित समूह और प्रायोगिक समूह। नियंत्रित समूह को जैसा ही वैसे जैसा है वैसे ही रखा जाता है तथा उसकी तुलना प्रयोगात्मक प्रायोगिक समूह से की जाती है जिसमें कि परिवर्तन किया जाता है। चैपिन के अनुसार समाजशास्त्रीय अनुसंधान अनुसंधान में प्रयोगात्मक पर, पर रचना प्ररचना की अवधारणा नियंत्रण की दशाओं के अंतर्गत निरीक्षण द्वारा मानवीय संबंधों के व्यवस्थित अध्ययन की ओर संकेत करती है। तो देखिए इस प्रकार ये पहला क्वेश्चन खत्म हुआ। पहला क्वेश्चन में इसका मतलब ये नहीं कि आपको पूरा लिखना है, उसमें कुछ पॉइंट आपको याद कर लीजिए और उसी पॉइंट को आप लिख लीजिए, ठीक है। तो चलिए ठीक है, देखिए हमारे चैनल का नाम P R knowledge research centre है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इसको कर लीजिए। देखिए हर बार जितने भी सेमेस्टर एग्जाम होते हैं आपको यहाँ पर वीडियो लाया जाता है, तो इसमें मेहनत किया जाता है। तो आपका बस एक ही काम है कि आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, थोड़ा सा समय लगेगा। तो चलिए देखिए यूनिट टू में क्वेश्चन ऐसे पूछेगा, कि संरचनात्मक प्रकारात्मक विश्लेषण के संदर्भ में आर के मर्टन के पिरामिड की विवेचना कीजिए, या तो ऐसे पूछेगा मर्टन द्वारा प्रतिपादित प्रकारात्मक विश्लेषण के प्रारूप या मॉडल का मूल्यांकन कीजिए, या तो ऐसे नहीं पूछे तो ऐसे पूछेगा प्रकारवाद क्या है, प्रकारवादी सिद्धांत में मर्टन के योगदान पर प्रकाश डालिए, अथवा मर्टन के संरचनात्मक प्रकारवादी संबंधी विचारों की विवेचना कीजिए, या रॉबर्ट मर्टन के प्रकार प्रकारवाद संबंधी विचारों की विवेचना कीजिए, या प्रकारवाद क्या है, प्रकारवाद के मर्टन के विचारों की व्याख्या कीजिए। सबको मिलाकर क्वेश्चन सेम वही है। तो अगर कैसे भी क्वेश्चन करके पूछेगा मर्टन के बारे में तो आप, मैं जो इसको बता रहा हूँ बस उसी को लिखिए, बहुत अच्छे नंबर आएंगे। तो देखेंगे आप यहाँ पर कि संरचनात्मक प्रकारवाद को मर्टन का योगदान। मर्टन ने प्रकार के साथ साथ अकार्य या प्रक, अप, अपकार्य, अप्रकार्य, अपकार नहीं अप्रकार्य है, अप्रकार्य, प्रकट तथा अप्रकट प्रकार्य नामक अवधारणाओं को विकसित किया। मर्टन मर्टन ने प्रकारात्मक विश्लेषण के अध्ययन विधि की विस्तृत विवेचना की है जो निम्नलिखित है। प्रकार तथा प्रकार तथा अप्रकार, यहाँ देखिए प्रकार्य है और अकार्य है। तो समाजशास्त्र में प्रकार एवं अकार्य, अप्रकार्य या अपकार्य शब्द का प्रयोग एक विशिष्ट अर्थ में हुआ है। इसे परिभाषित करते हुए मर्टन ने लिखा है, प्रकार्य वे अवलोकित परिणाम हैं जो कि सामाजिक व्यवस्था के अनुकूल या सामंजस्य को बढ़ाते हैं। आगे आपने बताया है कि अकार्य वे अवलोकित परिणाम हैं जो कि व्यवस्था के अनुकू अनुकूलन या सामंजस्य को काम करते हैं, कम करते हैं। जनसन का प्रकार्य तच्चा और अकार्य को परिभाषित करते हुए लिखा है, यदि कोई भी आंशिक ढांचा, कोई उपसमूह, भूमिका, सामाजिक मानदंड एवं अथवा सामाजिक सांस्कृतिक मूल्य, सामाजिक प्रणाली या उप प्रणाली एक या अधिक सामाजिक आवश्यकताओं की पूर्ति में योग दे तो यह कहा जा सक कहा जाता है कि वह प्रकार्यमय है। यदि वह इनमें से एक या अधिक आवश्यकताओं को पूरा होने में बाधा उपस्थित करे तो उसे अकार्य कहा जाता है। देखिए यहाँ पे घटन लिखा है, जो घटना होगा तो घटने गैर प्रकार्य का उल्लेख करते हुए लिखा है कि गैर प्रकार्य यानी नॉन फंक्शन और ये अवलोकित परिणाम है जो सामाजिक व्यवस्था में अब अनुद्देश्यपूर्ण या असंगत हो गए। उपयुक्त परिभाषाओं से स्पष्ट है कि यदि सामाजिक संरचना की कोई भी इकाई, भूमिका, मूल्य आदि उस संरचना की आवश्यकताओं की पूर्ति एवं उसके अनुकूलन तथा सामंजस्य में योग देते हैं तो उसे हम इस इकाई, भूमिका एवं मूल्य का प्रकार कहेंगे। लेकिन तो लेकिन यदि वह इकाई सामाजिक संरचना की आवश्यकता पूर्ति, अनुकूलन एवं सामंजस्य में बाधक होती है तो उसे उसका अकार्य कहेंगे। जब हम किसी आंशिक ढांचे के प्रकार प्रकार्यों की बात करते हैं तो हम यह कहना चाहते हैं कि उस आंशिक ढांचे से संबंधित कार्य यानी क्रिया को सामाजिक प्रणाली के द्वारा कुछ प्रतिफल होते हैं। प्रकार्य अकार्य को हम यहाँ उदाहरण द्वारा स्पष्ट करेंगे। जैसे कि उदाहरण यहाँ पर पढ़ेंगे तो समझ में आएगा। तो देखिए प्रकार और आकार को उदाहरण में देखिए, भारत में संयुक्त परिवार प्रणाली पाई जाती है, ठीक है, पाई जाती है बहुत जगह। तो इसमें लड़कियाँ विवाह के बाद परिवार छोड़कर चली जाती हैं, लड़के उसी घर में रह रहते हैं। तो आपने भी देखा होगा, आपके घर में भी ऐसा ही होता होगा। और उनकी बहुएँ भी उसी घर में रहती हैं। इस प्रकार तीन या अधिक पीढ़ी के लोग संयुक्त परिवार में निवास करते हैं। जैसे कि दादा हो गए, पापा हो गए, फिर हम लोग हो गए, तो तीन पीढ़ी, ठीक है। संयुक्त परिवार में सत्ताकर्ता एवं मुखिया के हाथ में होती है। सभी सदस्य धन कमाकर उसे ही देते हैं। संयुक्त परिवार के ये नियम परिवार के नियम परिवार के लिए प्रकारात्मक है। इसमें भूमि के टुकड़े नहीं होते। संयुक्त परिवार की शक्ति बढ़ती है। परिवार में एक दूसरे के सहयोग से कार्य सरलता से संपन्न हो जाते हैं। समाजीकरण एवं संस्कृति का पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरण आसान हो जाता है। बूढ़े, बीमार एवं असमर्थ सदस्यों के जीवन की सुरक्षा बनी रहती है। किसमें? संयुक्त परिवार में। किंतु दूसरी ओर इस व्यवस्था के कुछ अकार्य भी हैं। यदि कोई कर्ता परिवार के सदस्यों के साथ भेदभाव पर बरतता है या कोई सदस्य परिवार की संपत्ति को नष्ट कर देता है तो उनकी यह भूमिका अकार्य होगी। तो यहाँ पर उल्लेख, यहाँ पर अब जाति प्रथा के भी प्रकार्यों एवं अकार्यों का खान पान, विवाह व्यवस्था, व्यवसाय आदि से संबंधित नियम पाए जाते हैं। इन नियमों के कुछ प्रकार हैं। व्यक्ति को सामाजिक व मानसिक सुरक्षा प्रदान करना, व्यक्ति के व्यवहार पर नियंत्रण रखना और उसके लिए विवाह का दायरा तय करना, रक्त की शुद्धता बनाए रखना, जाति की संस्कृति की रक्षा करना, जाति एकता को बनाए रखना, समाज में श्रम विभाजन आदि प्रकार हैं तथा श्रमिक की गतिशीलता व कुशलता में बाधक है। राष्ट्रीय एकता व प्रजातंत्र को ठेस पहुंचाते हैं। निम्न जातियों का शोषण होता है, अस्पृश्यता पनपती है आदि इस प्रथा के आकार भी हैं। प्रकार्य और अकार्य का अर्थ अच्छे व बुरे से नहीं है, इसका मूल्यों से अप्रत्यक्ष संबंध नहीं है। अप्रकार्य एवं अप्रकार्य में अंतर देखिए, अंतर क्या होता है? तो कुछ निम्नलिखित अंतर है, जैसे कि प्रकार्य लाभकारी होते हैं जबकि अकार्य हानिकारक, ठीक है। यहाँ पर है ना, प्रकार्य लाभकारी होते हैं जबकि अकार्य जो होते हैं हानिकारक होते हैं। प्रकार इकाई द्वारा किए जाने वाले वे कार्य हैं जो संपूर्ण संगठन अथवा व्यवस्था को व्यवस्था को बनाए रखने तथा अनुकूलन में सहायक होते हैं। इसके विपरीत अकार्य कार्य या परिणाम है जो कि व्यवस्था या संगठन के लिए हानिकारक होते हैं, उसके संचालन में बाधा उपस्थित करते हैं। नेक्स्ट है, प्रकार्य को सामाजिक मान्यता प्राप्त होती है जबकि अकार्यों को सामाजिक मान्यता प्राप्त नहीं होती है, क्योंकि अकार्य समाज विरोधी एवं संगठन के लिए हानिकारक होते हैं।
चौथा है, प्रकार्यों द्वारा समाज व्यवस्था व संगठन की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, किंतु वे अकार्यों द्वारा सामाजिक हितों की क्षति पहुंचाती है। पांचवा देखिए तो पांचवा है, प्रकार्य सामाजिक नियमों के अनुरूप होते हैं, जबकि प्रकार्य सामाजिक नियमों के विरोध होते हैं। नेक्स्ट है, प्रकार्य देखिए, प्रकार्य करने वाले करने वाले की प्रशंसा की जाती है, उसे पुरस्कृत किया जाता है, जबकि अकार्य को, अकार्य तो करने वाले की समाज आलोचना करता है और कानून एवं नियमों के नियमों द्वारा उसे रोकना, रोकने का प्रयत्न किया किया ना जाता है, उसे दंडित किया जाता है। फिर नेक्स्ट है, प्रकार की प्रकृति सकारात्मक के होती है, उन्हें समाज में उचित माना जाता है, जबकि अकार्य नकारात्मक प्रकृति के होने के कारण अनुचित माना जाता है। अगर कहीं आप चोरी कर रहे हैं तो आपको पुरस्कृत थोड़ी नहीं किया जाएगा, तो वो तो समाज के लिए बुरा है ना। नेक्स्ट है, प्रकट तथा अप्रकट प्रकार क्या होता है। मर्टन के प्रकट तथा अप्रकट प्रकार में अंतर बतलाते हुए लिखा है कि प्रकट प्रकार प्रत्यक्ष दृष्टिगोचर होने वाले वे परिणाम हैं जो सामाजिक व्यवस्था में अनुकूलन तथा समायोजन लाते हैं तथा उसे उस व्यवस्था में सम्मिलित सदस्यों द्वारा मान्य एवं इच्छित होते हैं। अप्रकट प्रकार वे परिणाम हैं जो सामाजिक व्यवस्था में समायोजन या अनुकूलन तो लाते हैं, किंतु व्यवस्था के सदस्यों द्वारा न तो मान्य होते हैं और न ही इच्छित। जॉनसन के अनुसार जॉनसन के अनुसार यहाँ पर देखेंगे तो प्रकट प्रकार वे होते हैं जो अभिष्ट और अभिज्ञात होते हैं। अप्रकट प्रकार न तो अभिष्ट होते हैं और न ही अभिज्ञात ही। जब कई प्रकारों के परिणाम पहले से ही निश्चित एवं स्वीकृत होते हैं तो ऐसे प्रकार्य प्रकट प्रकार कहलाते हैं। किंतु कई बार प्रकार्यों के ऐसे परिणाम भी मिलते हैं जिनके बारे में कभी सोचा ही नहीं गया था, उन्हें हम उन्हें हम अप्रकट प्रकार्य कहते हैं। उदाहरणतः लगभग सभी समाजों में निकटता भिन्न निषेध पाया जाता है। इस नियम के अनुसार निकट के रिश्तेदारों जैसे भाई बहन, पिता पुत्री, माता पुत्र आदि में यौन संबंधों की मनाही होती है। कुछ विद्वान इस नियम के प्रकट प्रकार यह बताते हैं कि यदि ऐसी छूट दी जाए तो बदसूरत या अपंग बच्चे पैदा होंगे। <laughs> ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ऐसा करना बस हम लोग के संस्कार ऐसे कि ऐसे नहीं करते हैं। आ, कुछ विद्वानों का मत है कि यह मानव की मल प्रवृत्ति के हैं और ऐसे संबंध स्थापित नहीं करता। इस नियम के प्रकट प्रकार्यों में प्रकट प्रकार्य अधिक महत्वपूर्ण है। यदि इस प्रकार संबंधों की छूट दी जाए तो परिवार में यौन संबंधों को लेकर माता पुत्र लेकर पिता पुत्र और माता पुत्र और भाई बहन भाई भाई व अन्य सदस्यों में तनाव और संघर्ष पैदा हो जाएगा। अन्य परिवारों में विवाह करने के लोगों से सामाजिक सांस्कृतिक संबंधों एवं सहयोग का भी विस्तार होता है। साथ ही परिवार में प्रेम एवं सहयोग का वातावरण भी बना रहता है।
निकटाभिगमन निषेध का एक अप्रकट प्रकार परिवार और समाज के लिए यह है कि इसे पति पत्नी के बीच यौन संबंध होते हैं। दृढ़ यौन संबंधों के कारण माता पिता मिलजुल कर बच्चों की देखभाल कर सकते हैं तथा उनके समाजीकरण के कार्य का निर्वाह भी वे अच्छी तरह से कर पाते हैं। अब उसके उसके भी कुछ उदाहरण देखिए, जैसे प्रकट और अप्रकट कार्य के कुछ उदाहरण हैं। जैसे एक व्यक्ति एक व्यक्ति डॉक्टर बनने के लिए एम बी बी एस की पढ़ाई पढ़ रहा है और उसका प्रकट प्रकार डॉक्टर बनकर पैसा कमाना एवं सामाजिक प्रतिष्ठा प्राप्त करना है, किंतु इसका अप्रकट प्रकार भी हो सकता है। जैसे डॉक्टर बनने के बाद उसका विवाह किसी संपन्न परिवार की पढ़ी लिखी एवं सुंदर लड़की से हो जाता है, साथ ही उसे दहेज कार कार में आभूषण एवं नकद धनराशि भी प्राप्त होती है, जिसके बारे में उसने सोचा भी नहीं था। तो ये क्या हो गया? तो ये एक प्रकार का अप्रकट हो कार्य हो गया। एक उपन्यास लिखता है, ऐसा करने का उद्देश्य आजीविका कमाना है, ठीक है, आ, उस प्रकट प्रकार है, किंतु उन्हें उसे आ, किंतु अच्छे उपन्यास लेखन के कारण यदि उसे कोई राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार भी मिल जाता है जिसके बारे में उसने कभी कल्पना ही नहीं की थी, तो इसे लेखक की कला का अप्रकट प्रकार ही कहा जाएगा। जैसे कि आप कोई कार्य करना चाहते हैं और आपको पता ही नहीं कि आपको वो जो कार्य कर रहे हैं वो बहुत ही बेहतरीन कार्य होने वाला है, तो और उसके लिए बहुत ही राष्ट्रीय पुरस्कार मिल जाए तो उसके लिए कह रहा है। फिर मान लीजिए फिर दूसरा तीसरा एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल थोड़ा समझे तो बहुत अच्छा समझ में आएगा। जैसे कि एक पिता अपने पुत्र को न पढ़ने पर डांट लगाता है और ऐसा करने का उद्देश्य लड़के की भलाई तथा पढ़ाई में उसकी रुचि पैदा करना है। डांट का यह प्रकट प्रकार है, किंतु यदि वह लड़का डांट के कारण आत्महत्या कर लेता है तो वह डांट का अप्रकट प्रकार है जिसकी कल्पना भी नहीं की गई थी, तो ऐसा भी हो जाता है। चौथा देखिए, चौथा में कह रहा है कि एक व्यक्ति देवी में विश्वास होने के कारण नवरात्र का व्रत कर, करता है, ठीक है। व्रत का प्रकट प्रकार देवी को प्रसन्न करना है, किंतु यदि व्रत करने से उसका कार्य हो जाता है या वह स्वस्थ बना रहता है तो यह व्रत का अप्रकट प्रकार कहलाएगा। मर्टन के मर्टन के प्रकारात्मक विश्लेषण के विभिन्न कारणों की वैज्ञानिक व्याख्या है। इस पैराडाइज में मर्टन के ग्यारह चरण बताए हैं। देखिए ग्यारह चरण कौन कौन से हैं। स्तरित इकाई स, स्तरित इकाई का समुचित चयन मर्टन के अनुसार अध्ययन के लिए जिस किसी इकाई का चयन किया जाता है वह निश्चित तथा प्रतिमानित होनी चाहिए, जैसे सामाजिक संरचनाएं, सामाजिक प्रक्रियाएँ आदि। व्यक्ति दूसरा है व्यक्तिपरक प्रकृति की अवधारणाएँ। सामाजिक व्यवस्था की दृष्टि से व्यक्ति अत्यंत महत्वपूर्ण है। मानव के प्रत्येक कार्य के पीछे कोई प्रेरणा भी होती है। इन प्रेरणाओं को भी प्रेरणाओं को ही मानव के विश्वास विश्वास विश्वासों एवं व्यवहारों के परिणामों के रूप में समझ लिया जाता है। वास्तव में प्रेरणाओं एवं उद्देश्यों को पृथक अवधारणाओं के रूप में व्यक्त किया जाना चाहिए। नेक्स्ट है तीसरा, वास्तविक परिणामों की अवधारणाएँ। मर्टन का मत है कि प्रकार के अर्थ के संबंध में भी संबंध में सभी अस्पष्टताओं को दूर किया जाना चाहिए। मर्टन ने प्रकारात्मक विश्लेषण के लिए प्रकार्य, अपकार्य तथा गैर प्रकार्य, प्रकट तथा अप्रकट प्रकार्य नामक अवधारणाओं का प्रयोग किया है। इनका अर्थ पूर्व में स्पष्ट किया जा चुका है। चौथा देखिए, तो चौथा है उन इकाइयों की अवधारणाएँ जिनके प्रति प्रकार्य संपन्न होते हैं। इस संबंध में मर्टन का विचार है कि कोई भी इकाई संपूर्ण समाज या व्यवस्था के लिए समान रूप से प्रकारात्मक नहीं होती है। अतः किसी इकाई के परिणामों से प्रभावित होने वाली इकाइयों को स्पष्टता सुनिश्चित करना आवश्यक है। पांचवा देखिए, तो पांचवा है प्रकारात्मक आवश्यकताओं से संबंधित अवधारणाएँ। कई ऐसे समाजशास्त्री हैं जो प्रकार्य सामाजिक आवश्यकताओं और सामाजिक उद्देश्यों का सम, समान अर्थों में प्रयोग करते हैं। यह आवश्यकताओं पर जोर दिया गया है जो दो प्रकार की होती हैं, विशिष्ट तथा सर्वव्यापक। छठवां है प्रकार्य और यांत्रिक यांत्रिकियाँ जिनके द्वारा प्रकार्य संपन्न किए जाते हैं। जब हम प्रकारात्मक विश्लेषण करते हैं तो हमें उन संस्थाओं व साधनों का भी अध्ययन करना होता है जिनके द्वारा कुछ प्रकार्य संपन्न किए जाते हैं। ये साधन या यांत्रिकियाँ मूल्यों के स्तरीकरण, श्रम विभाजन, भूमिका विभाजन आदि के रूप में होती है। ठीक है, तो देखिए ये दूसरा क्वेश्चन खत्म हो गया है। अभी जितने इस दूसरे क्वेश्चन में भी अगर बहुत सारे आपको लिखना नहीं है, आपको बस छाँट छाँट के जैसे कुछ इसमें से आप अगर मैंने छः बताया है तो आपको बस तीन ही लिखिए। ठीक है, तो देखिए और आपके लिए बहुत सारे मेहनत किए जा रहे हैं तो प्लीज़ चैनल चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है, तो चलिए कुछ देखते हैं यूनिट थ्री। जॉर्ज हर्बर्ट मीड के स्व पर आधारित प्रतीकात्मक अंतःक्रियात्मक संबंधित संक्षिप्त विवेचना कीजिए। या तो दूसरा क्वेश्चन है प्रतीकात्मक अंत प्रक्रियावाद के संबंध में हर्बर्ट मीड के विचारों की विवेचना कीजिए। या, या तो क्वेश्चन आएगा जॉर्ज हर्बर्ट मीड के प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के सिद्धांत की विवेचना कीजिए या प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के हर्बर्ट के मीड की विवेचना कीजिए। तो कुल मिलाकर क्वेश्चन ये आएगा कि अंतःक्रियावाद के बारे में बात करना है। ठीक है, तो अब देखिए क्वेश्चन कैसे आएगा। सेल्फ के बारे में बात होगा यहाँ पर, स्व यानी सेल्फ। तो जॉर्ज हर्बर्ट मीड का स्व सेल्फ पर आधारित है। प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद के पर देखिए क्या होता है। तो कूले, यहाँ पे कूले होता है, तो कूले का समकालीन जॉर्ज हर्बर्ट मीड तत्कालीन समय के प्रभाव से बहुत ये क्या है, लयबद्ध लयबद्ध था। उसने अंतःक्रिया प्रक्रियाओं के अध्ययन के लिए व्यवहारवादी अभिन्न अभिनति का अपनति को अपनाया। मीड ने शिकागो विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय में अठारह सौ तिरानवे से अपनी मृत मृत्य प्रयत्न पढ़ाया। वह एक गतिशील तथा संकलनात्मक व्यक्तित्व व्यक्तित्व वाला था और वह अपने <clears throat> वह अपने विचारों को लिखित शब्दों या औपचारिक प्रकाशन के रूप में लाने की अपेक्षा कक्षा के परिवेश में मौखिक रूप से अभिव्यक्त एवं विकसित करने को प्राथमिकता देता था। उसके अधिकांश विचार उसकी मृत्यु के बाद उसके गुरुभक्त शिष्यों ने उसको भाषणों, नोट्स, प्रारूपों तथा हस्तलिपियों से संग्रह करके चार ग्रंथों में प्रकाशित किए। मीड की दृष्टि से मस्तिष्क को आदिम मानवीय संचार की उपज के रूप में देखना सर्वश्रेष्ठ है। मनुष्य में यह योग्यता है कि वह शारीरिक संकेतों और प्रतीकात्मक आवाज़ों भाषा से संचार कर सकता है। मीड की मान्यता थी कि संचार संकेतों में प्रारंभ होता है जिसके साथ शब्द बाद में अस्तित्व की रचना के लिए जोड़ दिए जाते हैं। मीड की परिप्रेक्ष्य की दृष्टि से सामाजिक मनोवैज्ञानिक मनोविज्ञान का संबंध समूह की सदस्यता, व्यक्तिगत व्यवहार के स्वरूप संरूप के बीच संबंधों का अध्ययन है। समाज को एक पूर्वचर माना गया है। व्यवहारवादी उपनाम उपागम के अनुसार मीड के विश्लेषण की इकाई सामाजिक कार्य है। उसके मतानुसार सामाजिक मनोविज्ञान इस अर्थ में व्यवहारवादी है कि यह गतिशील, निरंतर चलने वाली सामाजिक प्रक्रिया और सामाजिक कार्य है जिसका वैज्ञानिक रूप से अध्ययन और विश्लेषण किया जा सकता है। मीड ने इस बात पर जोर दिया कि व्यवहारवादी सामाजिक मनोविज्ञान को व्यक्ति के आंतरिक अनुभव की अवज्ञा नहीं करना चाहिए। एक सामाजिक कार्य को दो या अधिक व्यक्तियों के बीच लेन देन के रूप में परिभाषित किया गया जो स्थापित श्रम विभाजन रखते हैं। जब व्यक्ति एक दूसरे के साथ सहकारी तथा तार्किक रूप में अंतःक्रिया प्रारंभ करते हैं तो उनके बीच भाषा का विकास होता है, जो कि व्यक्ति की अपनी विलक्षणता होती है। मीड के अनुसार भाषा का प्रारंभ भावनाओं की अभिव्यक्ति में भी होता है में होता है जिन्हें संकेत कहते हैं। जैसे हम लोग इशारों में बात कर लेते हैं, अगर कोई दूसरे स्टेट का है, अब उसको तमिल आ रहा है, हम लोग हिंदी बोल रहे हैं, तमिल वाले से हिंदी में कुछ खाने के लिए भी इशारा करना है तो कुछ पीने के लिए इशारा करना है, कुछ कोई सामान लाने के लिए, तो उससे इशारे में बात कर लेते हैं। संकेत सामाजिक कार्य के किसी भी ऐसे भाग की ओर इंगित करते हैं जो सामाजिक क्रिया के ऐसे भाग के चिन्ह है जो अभी घटित होनी है। संकेत सामाजिक क्रिया का प्रारंभ या तैयारी जिसमें क्रिया क्रिया और प्रतिक्रिया दोनों शामिल हैं शामिल हैं जो कि दूसरे व्यक्तियों की उत्तेजना को अधीन उचित मानते हैं। प्रतीकात्मक अंतःक्रिया मीड की दृष्टि से संकेत तब महत्वपूर्ण होते हैं जब वे प्रतीकात्मक अंतःक्रिया को प्रेरित करते हैं। महत्वपूर्ण प्रतीक वे संकेत हैं जिनका अर्थ एक सामाजिक समूह के सभी सदस्यों को ज्ञात है। वे केवल भाषा के भावना के नहीं वरन बौद्धिक गतिविधि की मूलभूत पूर्वापेक्षाएँ हैं। मीड के विचार में महत्वपूर्ण प्रतीकों के रूप में संकेतों की दृष्टि से ही मस्तिष्क या बुद्धि का अस्तित्व में संभव है, क्योंकि संकेतों के रूप में ही चिंतन संभव हो सकता है। ये संकेत महत्वपूर्ण प्रतीक होते हैं। इन संकेतों के माध्यम से व्यक्ति स्व स्वयं के साथ वार्तालाप कर सकता है। चिंतन का मूल तत्व सामाजिक प्रक्रिया में दूसरे व्यक्तियों के साथ संकेतों के बाहरी वार्तालाप के हमारे अनुभव को बनाना है। इस प्रकार आंतरिक बनाए संकेत महत्वपूर्ण प्रतीक बन जाते हैं, क्योंकि एक प्रदत्त समाज सामाजिक समूह के सभी व्यक्तिगत सदस्यों के लिए उनका समान अर्थ होता है, अर्थात वे उनको बनाने वाले व्यक्तियों में वही दृष्टि वही दृष्टिकोण उत्पन्न करते हैं जो कि प्रत्युत्तर देने वाले व्यक्तियों में करने की आशा की जाती है। अब देखिए तार्किक व्यवहार एवं अस्थायी संगठन। तो मीड के परिप्रेक्ष्य में संकेतों का मुख्य कार्य तार्किक व्यवहार और अस्थायी सामाजिक संगठन को सुविधा प्रदान करना है। तार्किक समायोजित व्यवहार परिपक्व आत्मचेतना का फल है। आत्मचेतना तब आती है जब एक व्यक्ति अपने स्वयं के संकेतों के प्रतीकात्मक अर्थ की व्याख्या करने में बौद्धिक रूप से समर्थ होता है। चौथा नंबर देखिए, तो यह है आत्मा के आत्मा के विकास संबंधी विचार। बहुत ही छोटा लिखा है यार। तो देखिए यहाँ पर लिखा है, मीड ने इस मान्यता के आधार पर चिंतन प्रारंभ किया कि व्यक्ति अपना अनुभव दूसरों की दूसरों को आँखों या संकेतों के माध्यम के अलावा अन्य प्रकार से नहीं कर सकता। व्यक्ति आत्म के रूप में अपना अनुभव प्रत्यक्ष रूप से या तत्कालिक रूप से स्वयं का विषय बनकर नहीं करता, लेकिन इसके लिए वह पहले स्वयं के लिए वस्तु बनता है, जैसे कि दूसरे दूसरे व्यक्ति उसके लिए या उसके अनुभव में वस्तु बन, बनते हैं। वह अपने लिए एक वस्तु केवल तभी बनता है जबकि स्वयं के लिए स्वयं के बारे में दूसरे व्यक्तियों के दृष्टिकोण का एक सामाजिक परिवेश या या अनुभव व्यवहार के संदर्भ में ध्यान रखता है। यह उल्लेख करना महत्वपूर्ण है कि मीड आत्मचेतना के विकास में प्रारंभिक स्तरों का वर्णन कर रहा था और उसने यह नहीं बताया कि आत्म एक माप आत्म एक मापक प्रकार का शीशे का प्रतिबिंब है। व्यक्तियों में सामाजिक परिस्थिति, परिप्रेक्ष्य और बौद्धिक योग्यता, शारीरिक शक्ति तथा दूसरे अनेक तत्वों के अंतरों के साथ एक व्यक्ति के स्वयं की वस्तु बनने की क्षमता आत्म चेतना के रूप में पर्याप्त अंतर लाती है। असल में चेतना आत्मचेतना के रूप में मीड के द्वितीयक द्वितीयक महत्व के थे और उसके लिए प्रमुख विषय वह सामान्य प्रक्रिया ही प्रक्रिया थी जिसके द्वारा आत्मचेतना उत्पन्न होती है। यह प्रक्रिया समूह के संदर्भ में मानवीय अंतःक्रिया मीड के मतानुसार आत्म का आत्म का विकास होता है। यह जमीन से नहीं नहीं होता, लेकिन सामाजिक अनुभव और कार्य कार्य की प्रक्रिया में उत्पन्न होता है।
अब यहाँ पर देखेंगे कि जब एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति, दूसरे व्यक्तियों के साथ संपर्क में आता है तो उसके आत्म का विकास होता है। जिसमें कि अगर कोई व्यक्ति अकेला है तो उसको क्या, उसके आत्मा क्या विश्वास होगा, लेकिन आत्मा मतलब सेल्फ, खुद का विकास। तो प्रारंभिक आत्मचेतना तान विकासात्मक स्तरों में होकर जन्म लेती है। अनुकृतिपूर्ण कार्यों का स्तर, the stage of imitative acts, खेल स्तर द प्ले स्टेज और गेम स्तर। मीड का, मीड का मूल प्रश्न यह है कि एक बौद्धिक और सामाजिक समायोजित जीव के रूप में मनुष्य किस प्रकार रचा गया है। विकासवादी अवधारणाओं ने यह प्रमुख समस्या उत्पन्न की थी कि शारीरिक और बौद्धिक के बीच में बीच रिक्तता को कैसे भरा जाए और कैसे यह दिखाया जाए कि कुछ जीवन जीवन शास्त्री सावयवी आत्मचेतना की चिंतन की अमूर्त तर्क की उद्देश्यपूर्ण व्यवहार की नैतिक समर्पण की क्षमता प्राप्त कर लेते हैं। पांचवा नंबर देखिए, तो पांचवा नंबर है कि ज्ञान के ज्ञान के लिए ज्ञान से आगे का विचार। मीड के मीड के मानवीय व्यवहार के अध्ययन में केवल ज्ञान के लिए ज्ञान से कुछ आगे थी। आ, वह व्यवहारिक राजनीति में संलग्न था और सामाजिक पुनर्रचना में गहनता से रुचिशील था। समाज सुधारों के संबंध में उसकी रुचि, एक मिनट, उसकी रुचि नाम नामक लेखक से लेख से स्पष्ट थी। कौन सा लेखक था? तो the working of hypothesis in social reform. यहाँ उसने कल्पनावादी समा समाधानों का विरोध तथा प्रायोगिक उपगाम उपागम का समर्थन किया। वह यह नहीं सोचता था कि मनुष्य विकास में भावी क्रम को पर्याप्त रूप से सोच सकता है और तदनुसार स्वयं को प्रसारित कर सकता है। उसके मतानुसार जो घटित होता है वह प्रत्या अप्रत्याशित होता है और क्योंकि हमें न केवल तुरंत होने वाले परिवर्तन को देखना है वरन इस परिवर्तन के प्रति संपूर्ण विश्व की प्रतिक्रिया को भी देखना है और कोई भी मानव मानवीय दृष्टिकोण ऐसा करने में सक्षम नहीं है। तो देखिए अब नेक्स्ट आएगा, तो नेक्स्ट यूनिट फोर से आएगा क्वेश्चन। और नौ मार्क्सवादी विचारक के रूप में हेबरमास के सामाजिक विचारों का प्रकाश डालिए। यह क्वेश्चन आएगा जुर्गेन हेबरमास की संप्रेषणात्मक क्रिया की अवधारणाएँ की विवेचना कीजिए, अवधारणाओं की विवेचना कीजिए। या तो हेबरमास हेबरमास ने मार्क्स के विचारों की किस प्रकार पुनः व्याख्या की स्पष्ट कीजिए, या समाजशास्त्र में हेबरमास के योगदान की विवेचना कीजिए। तो इसमें से एक कोई एक क्वेश्चन आएगा और कुछ नहीं आएगा तो नौ मार्क्सवाद के बारे में कुछ लिख दीजिएगा। जैसे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पे हेबरमास होगा। तो हेबरमास का जन्म जर्मनी के एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ। उनके पिता चेंबर ऑफ कॉमर्स के निदेशक थे और जब वे किशोरावस्था में थे उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध की विभाषिका को देखा था। नाजीवाद को खत्म नाजीवाद को खत्म हो जाने के बाद जर्मनी के भविष्य के बारे में जब थोड़ी निश्चितता आई तब हेबरमास ने शांति की सांस ली। अब वे लेखन में जुट गए। उन्होंने डटकर अध्ययन किया। ऐसी काल में ऐसी काल में उन्नीस सौ उनचास से चौवन में दर्शन शास्त्र, मनोविज्ञान, जर्मन साहित्य जैसे अनेक विषयों का गहरा अध्ययन किया। सन उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में उन्होंने बॉन विश्वविद्यालय से शोध उपाधि प्राप्त कर एक पत्रकार के रूप में अपने व्यवसायिक जीवन की शुरुआत की। उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ छप्पन में हैबरमास फ्रैंकफर्ट स्कूल के साथ जुड़ गए और वे एडोनो के विद्यार्थी थे और फ्रैंकफर्ट में उनके सहायक रूप में काम करने लगे। संयोग कुछ ऐसा हुआ कि हैबरमास की फ्रैंकफर्ट स्कूल के प्रमुख होरखेयर के साथ नाइतुफुकी का हो गई और उन्होंने एक स्कूल को छोड़, छोड़ दिया, स्कूल को छोड़ दिया। और यह होते हुए भी हैबरमास की फ्रैंकफर्ट स्कूल की स्कूल की दूसरी पीढ़ी के विचारक के रूप में पहचान है। सन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हेबरमास की फ्रैंकफर्ट विश्वविद्यालय के दर्शनशास्त्र और समाजशास्त्र के प्रोफेसर बन गए। उन्होंने, उन्हें कई विश्वविद्यालयों ने मानद प्रोफेसर की उपाधि से भी विभूषित, विभूषित किया था, मतलब पुरस्कृत किया था। हैबरमास की रचनाएं, हैबरमास का संपूर्ण लेखन जर्मन भाषा में हुआ और उनकी कतिपय पुस्तकों का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद हो गया। उनकी अनुवादित कुछ पुस्तकें हैं जैसे कि theory, theory and practice, knowledge and human interest, toward a rational national society का राशनल सोसाइटी है, चलिए कोई भी होगा, इंग्लिश में लिखना चाहिए था। और knowledge crisis, communication, communication and evaluation of society. <clears throat> Next है the theory of communicative action, the philosophical discourse of modernity, moral moral consciousness एडवन and नवे कंप्यूटेटिव, कंप्यूटेटिव एक्शन। फिर और क्या है, तो और है पोस्ट मेटाफिजिकल थिंकिंग। देखिए आपको इतनी कित-, सारी किताबें याद नहीं रखनी है, उनके जो साहित्य हैं कुछ याद रख लेंगे, अगर एक दो डाल देंगे तो भी बहुत अच्छा नंबर मिलेगा। हैबरमास का सिद्धांत क्या है, तो सिद्धांत, सिद्धांतों की दुनिया में हैबरमास को आलोचनात्मक सिद्धांतवेत्ता समझा जाता है। उनकी बुनियादी परंपरा फ्रैंकफर्ट स्कूल की है। आलोचनात्मक सिद्धांतवेत्ता मार्क्स को अपना केंद्र मानकर उसे अस्वीकार करते हैं, स्वीकार भी करते हैं और उसमें संशोधन भी करते हैं। और दूसरी ओर मार्क्सवादी सिद्धांतवेत्ता अन्य सिद्धांतों की परंपरा से भी बहुत कुछ उधार लेते हैं। आगे देखेंगे तो है कि इनके लिए ज्ञान की कोई भी विद्या अछूत नहीं है। हैबरमास सिद्धांत निर्माण में एक मत एकदम मुक्त हस्त हैं, मुक्त हस्त हैं और वे उत्तर आधुनिकता को जहां नकारते हैं तो वही आधुनिकता में, में भी संशोधन करते हैं। आधुनिकतावादी जब देखो ज्ञानोदय के गीत गाते हैं, पर ये गीत हैबरमास को नहीं रास आते। वे ज्ञानोदय में द्वंद्व यानी प्रतिकूलता देखते हैं। दूसरे शब्दों में ज्ञानोदय दोहरा, दोहरा है। एक, एक स्थान पर ज्ञानोदय यानी सोपान व्यवस्था को स्वीकार करता है और दूसरी ओर स्वतंत्रता तथा समान समाज की वकालत करती है। मुक्त हस्त हैबरमास से सिद्धांत निर्माण की एक अवस्था में पहुंचकर भाषाई मोड़ को ले लिया। इससे प्रभावित होकर वे कहते हैं कि किसी भी व्याकरण के निर्माण सार्वभौमिक ज्ञान और सार्वभौमिक नैतिक के नियम बनाए जा सकते हैं।
यहाँ हमारा उद्देश्य हैबरमास को एक नव मार्क्सवादी या आलोचक मानकर सिद्धांतवेत्ता की तरह प्रस्तुत करना है, पर इससे पहले हम उनके सैद्धांतिक उपागम का संक्षिप्त विवरण देंगे। हैबरमास के सिद्धांत की रणनीति का आधार ज्ञान, मनुष्य के विकास के लिए ज्ञान की उपलब्धि सबसे पहली आवश्यकता है। इस दृष्टि से देखें तो समाज विज्ञानों ये तीनों प्रकार के सिद्धांत हैं और ये तीन प्रकार के समा संज्ञान के संज्ञान के हेतुओं पर आधारित है। वास्तव में संज्ञान एक ऐसी मानसिक प्रक्रिया है जिससे द्वारा, जिसके द्वारा हम अपनी इंद्रियों के माध्यम से अपने समाज के बारे में बोध ग्रहण करते हैं। उदाहरण के लिए समाज में हम अपने असबाब पर ध्यान रखें तो उसे उठाकर चम चंपत हो सकता है। यह हमारा इंद्रियों द्वारा किया गया बोध है। इसी बोध द्वारा हम अपना निर्णय लेते हैं। हैबरमास इससे संज्ञान हेतु कर, कहते हैं। ज्ञान सिद्धांत के इन तीनों प्रकार में देखने को मिलता है। यह ज्ञान निम्न तीन प्रकार के होते हैं। चलिए देखिए तीन प्रकार के ज्ञान। तो उद्देश्य की पूर्ति के लिए हमें ज्ञान का विकास करते हैं करते हैं उद्देश्य की पूर्ति के लिए, ठीक है। ऐसा क्यों कह रहे हैं तो देखिए उसके बारे में कि हम अपने ज्ञान की बुद्धि की न किसी किसी न किसी उद्देश्य को पूर्ति के लिए करते हैं। उदाहरण के लिए विद्यार्थी किसी खास प्रकार के ज्ञान के लिए कक्षा में प्रवेश लेना लेता है। मान लीजिए वह कंप्यूटर कक्षा में जाता है और उसमें इसकी उद्देश्य कंप्यूटर शौक मतलब कंप्यूटर सीखना, किसी रोजगार में जाना है, सीखकर किसी रोजगार में जाना है और यह उसका उद्देश्य है। हैबरमास हैबरमास की हैबरमास के उद्देश्य जनित ज्ञान को यह व्याख्या मार्क्स के प्रारंभिक लेखन से सरोकार रखती है। समाज के सदस्य होने के नाते हम विभिन्न प्रकार के ज्ञान को प्राप्त करना चाहते हैं। यह ज्ञान यह ज्ञान का हेतु ही मनुष्य को पशु समाज से भिन्न करता है। अब यहाँ हैबरमास भाषा की भूमिका का उल्लेख करते हैं। मनुष्य की काम करने की कुशलता एवं संचार की क्षमता विभिन्न प्रकार के ज्ञान को जन्म देती है। यह ठीक है कि कार्य या श्रम प्रकार के तकनीकी हेतु को पूरा करता है, परंतु ज्ञान और कार्य कार्य भी करता है। इसके द्वारा प्राकृतिक प्राकृतिक प्रक्रियाओं का नियंत्रण भी अपने लाभ के लिए करता है। हम सब लोगों की रुचि बिजलों रुचि बिजलों को मतलब पिछड़ों को होगा यहाँ पे, पिछड़ों को क्षमता को विकसित करने में होती है, क्योंकि इसमें हम सबका भला है। इस प्रकार के ज्ञान पर आधारित सिद्धांतों को हैबरमास आधुन अनुभविक विश्लेषणात्मक सिद्धांत कहते हैं। और यहाँ पहुंचकर हैबरमास हैबरमास कहते हैं कि ज्ञान प्रत्यक्षवादी बन जाता है। यह प्रत्यक्षवाद समाज विज्ञानों पर लागू होता है। प्रत्यक्षवादी ज्ञान संचार के माध्यम से संपूर्ण समाज में आ जाता है। इस तरह का ज्ञान मनुष्य के विकास में बड़ा लाभदायक होता है।
अब दूसरा देखिए, ये तो पहला था, दूसरा क्या था, तो ज्ञान व्यवहारिक हितों की पूर्ति करता है। हमारे दूस-, हमा, हमारे दूसरे प्रकार के सिद्धांत वे हैं जो व्यवहारिक हितों की पूर्ति करते हैं। ज्ञान का यह दूसरा प्रकार दैनिक जीवन की, दैनिक जीवन की आवश्यकताओं से जुड़ा हुआ है। तकनीकी भाषा में हैबरमास इसे भविष्य ज्ञान कहते हैं। यह ज्ञान जिस सिद्धांत को जन्म देता है उसे भविष्य ज्ञान सिद्धांत कहते हैं। और इसे व्यवहारिक इसलिए कहते हैं कि यह हमारी अंतःक्रियाओं में, अंतःक्रियाओं में काम आता है। हम अंतःक्रियाओं को भाषा के, भाषा के माध्यम से समझने, एक मिनट, ठीक है, समझ, समझते हैं। देखा जाए तो, देखा जाए तो भाष्य विज्ञान निर्वाचन का विज्ञान है। प्रक्रियात्मक अन्य क्रियाएं, एथनोमेडोलॉजी, संस्कृति का संरचनात्मक विश्लेषण, उत्तर संरचनावाद इत्यादि माध्य विज्ञान का के दृष्टांत हैं। हम अपने हाथ की दो उंगलियों को खड़ा करके दिखाते हैं, इसका निर्वा-, इसका निर्वाचन है हम विजयी हैं। अ, हम मुक्का तान कर बताते हैं निर्वाचन, हम दुश्मन के दांत तोड़ देंगे, ऐसा होता है ना। और इस तरह को, अ, अंतःक्रिया हमारे दिन के व्यवहारिक जीवन को अंग है। संचार के इस अर्थ में व्यवहारिक धातुओं को पूरा करते हैं और इसलिए दूसरे प्रकार के सिद्धांत के भाष्य विज्ञान सिद्धांत है। अरे अब इस समय तो आप व्हाट्सअप और फेसबुक कहीं पर भी बात करते हैं तो इमोजी भेजते हैं ना, उसी को तो बोल रहा है। चलिए दूसरा देख लीजिए। तो तीसरा है ज्ञान उद्धारक होता है। कैसे? तो यहाँ पर बताते हैं हैबरमास कि हैबरमास के तीसरे, तीसरा प्रकार है सिद्धांतों को उद्धारक ज्ञान की श्रेणी में रखते हैं। व्यवहारिक ज्ञान एक तीसरे हेतु, तीसरे हेतु को जन्म देता है जिसे वे उद्धारक ज्ञान कहते हैं। इसका ताल्लुक, इसका ताल्लुक भी अंतःक्रिया और संचार होता है। यह ज्ञान आलोचनात्मक सिद्धांतों को जन्म देता है। इस ज्ञान में, यहाँ पर ज्ञान नहीं है पर ज्ञान है, ज्ञान में व्यक्ति के अंतःक्रियाओं का लाभ लेकर समाज का अहित करता है। यह ज्ञान अपने स्वरूप के स्वरूप में भ्रष्ट होता है। अहित का हेतु शक्ति के माध्यम से पूरा होता है और इसी कारण शक्ति की प्राप्ति के लिए संघर्ष होता है। यहाँ हैबरमास मनो मनोविश्लेषण के को सिद्धांत को बुनियाद मानते हैं। इस सिलसिले में वे अपनी वाद की कृति the theory of communicative action communicative action का विस्तृत उल्लेख करते हैं। यहाँ वे भाषाई दर्शनशास्त्र का संदर्भ प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, मार्क्सवाद की आलोचना के बारे में देखिए क्या कहते हैं। तो हैबरमास हैबरमास यद्यपि मार्क्सवादी हैं पर वे मार्क्स के सिद्धांतों की आलोचना करते हैं। इस आलोचना में इस आलोचना से मार्क्स को अस्वीकार करते हैं और इसके स्थान पर अपना आलोचनात्मक सिद्धांत प्रस्तुत करते हैं। उनका मत है कि मार्क्स और फ्रैंकफर्ट स्कूल के कई विचार विचारक प्रत्यक्षवाद के मलबे में दबे रहे। स्वयं मार्क्स भी इसी प्रत्यक्षवाद के शिकार थे और उन्होंने आदमी की बहुत बड़ी विशेषता श्रम में ही देखी और उसके मूल्यों और विचारों पर विचारों पर कोई बल नहीं दिया। यहाँ हैबरमास ने मार्क्स को जो आलोचना की है, मार्क्स का जो आलोचना की है, निम्न बिंदुओं पर प्रस्तुत कर रहे हैं, देखेंगे तो जैसे कि मार्क्स के श्रम एवं उत्पादक की अवधारणाएँ संस्कृत, सांस्कृतिक एवं राजनीतिक जीवन को समझने में असमर्थ हैं। ठीक है, तो स्वयं मार्क्सवादी होते हुए भी हैबरमास क्लासिकल मार्क्सवाद के कतिपय सिद्धांतों से असहमत नहीं है। वे कहते हैं कि मार्क्स को, मार्क्स का उत्पादन विधियों और उत्पादन संबंधों का न सिद्धांत आज के समाज पर लागू नहीं होता है। हैबरमास इसकी विस्तृत व्याख्या करते हैं। पिछले समय समन्वय समय में पूंजीवाद में राज्य एवं अर्थव्यवस्था एक दूसरे से पृथक थी। राज्य का अर्थ से कोई सरोकार नहीं था और राज्य की नीति हस्तक्षेप की थी। आज स्थिति बदल गई है। अब राज्य अर्थव्यवस्था की दिशा को नवनिर्धारित करता है। हमारे देश में ही सन उन्नीस सौ नब्बे में नब्बे में जो आर्थिक उदारवाद और निजीकरण आया उसका न निर्णय राज्य ने ही किया और अतः आज के संदर्भ में आर्थिक निर्धारणवाद प्रासंगिक है। दूसरा देखेंगे तो विकसित समाजों के दमन के तरीके बदल बदल गए हैं। मार्क्स ने पूंजीवाद समाज का बहुत बड़ा लक्षण शोषण और दमन को बतलाया था। हैबरमास को हैबरमास को यह स्वीकार नहीं है। वे कहते हैं कि विकसित देशों में श्रमिक का भी जीवन जीवन स्तर ऊंचा उठ गया है, उन्हें ऊंचा वेतन मिलता है और कल्याणकारी सुविधाएं मिलती हैं। ऐसी अवस्था में दमन का प्रति दमन का प्रतिमान बदल गया है और इस समाज में श्रमिक आर्थिक अभाव के शिकार नहीं है। अच्छा खाते अच्छा खाते पीते हैं। अब उनको वंचितता आर्थिक न होकर मनोवैज्ञानिक एवं ऐथनिक इन बद, इन बदलो हुई बदली हुई परिस्थितियों में हमें श्रमिकों के श्रमिक वर्ग के बारे में फिर से सोचना पड़ेगा। और रूढ़िवादी मार्क्स इसका कोई निदान नहीं देता। हैबरमास का दृढ़ विश्वास है कि आज के श्रमिक आर्थिक दृष्टि से खस्ता हालत में नहीं, अब उन्हें क्रांति के क्रांति करने की आवश्यकता नहीं है। आज का श्रमिक राजनीतिक संदेश में बात करता है और आर्थिक त्रासदी का विषय वस्तु नहीं है। चलिए यूनिट फोर में ही एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। और क्वेश्चन ऐसे आ सकता है कि फूको के उत्तर आधुनिकतावाद की विवेचना कीजिए। देखिए पागलपंथी के बारे में बताएगा। लास्ट अगर सिलेबस में देखेंगे तो पागलपंथी के बारे में बताएगा, तो फूको ने पागलपंथी के बारे में बताया हुआ है। देखिए जैसे कि यहाँ पर फूको का उत्तर आधुनिकतावादी, फूको उत्तर आधुनिकतावाद के प्रणेता थे। उन्होंने जिन मुद्दों पर अपने विचार रखे थे वे निम्नलिखित थे। उन्होंने अपराध, शरीर, पागलपन और कामुकता पर बड़ी गहनता से लिखा है। उनके विश्लेषण में वे आधुनिक संस्थाओं जैसे कारागृह, कारागृह, अस्पताल आदि की भूमिका को स्पष्ट करते हैं और अंत में अपने निष्कर्ष में, ठीक है, अपने निष्कर्ष में कहते हैं कि इन संस्थाओं के माध्यम से समाज पर <clears throat> नियंत्रण रखा जा सकता है। फूको का तर्क है कि ज्ञानोदय और पुनर्जागरण अपने उद्विकास की अवस्था में सही थे। वे व्यक्ति वे व्यक्ति की स्वतंत्रता के पक्षधर थे, लेकिन ज्ञानोदय का एक दूसरा पहल भी था, पहल भी है। इस दूसरे पहल का सरोकार मनुष्य को नियंत्रण में रखना है, उसे अनुशासन में बांधना है तथा उसकी हरकतों पर निगाह रखना है। इस संदर्भ में वे शक्ति, वैचारिकी और विमर्श के पारस्परिक संबंधों के आधुनिक संगठनात्मक व्यवस्था के संदर्भ में देखते हैं। फूको की अवधारणात्मक देन विमर्श है। कई लोग जिन्होंने सावधानीपूर्वक फूको को नहीं पढ़ा पढ़ा है, वे विमर्श का प्रयोग विवाद के रूप में करते हैं। अंग्रेजी शब्द डिस्कोर्स जुड़ा जुड़ा है डिस्कशन से। इस पद के प्रयोग में फूको बहुत स्पष्ट हैं। उनके लिए विमर्श का अर्थ किसी एक निश्चित फ्रेमवर्क में किसी विषय के बारे में सोचना है, धारणा बनाना है, और धारणा किसी व्यक्ति के विशेष की नहीं होती, सामान्य लोगों की होती है। अपराधियों के बारे में लोग क्या सोचते हैं, उनके बारे में क्या विचार रखते हैं, यह विमर्श यानी डिस्कस है, डिस्कोर्स है, उसी को डिस्कशन बोलते हैं। फिर चौथा देखिए, चौथा चौथे पॉइंट में बोलते हैं फूको इसके अर्थ को स्पष्ट करने के बाद कहते हैं कि लोग शक्ति का प्रयोग विमर्श के माध्यम से करते हैं। होता यह है कि सबसे पहले शक्ति होती है, यह शक्ति अपने आप में कोई अर्थ नहीं रखती, इसे अर्थपूर्ण बनाने के लिए विमर्श को काम में लिया जाता है। वस्तुओं के बारे में लोगों की अभिवृत्तियाँ बदली बदल जाती हैं, यह बदलने का काम शक्ति करती है। अर्थ बहुत स्पष्ट है, शक्ति विमर्श के माध्यम से काम करती है। यह शक्ति है जो विमर्श के जरिए अपराध, पागलपन और कामुकता के बारे में हमारी अभिवृत्तियों की बदलती है, अभिवृत्तियों बदलती है। पहले पागलों के बारे में हमारा विमर्श था कि ईश्वर ने उन्हें ऐसा बनाया है और वे विस्तृत समाज में रहने के काबिल नहीं है। उनका स्थान उनका स्थान कहाँ है? तो उनका उनके स्थान तो पागलखाना है और ये विमर्श है। अब मनोरोग चिकित्सक आए हैं, उनके पास मनोरोग का विशिष्ट ज्ञान है और इस रोग के निदान में वे प्रवीण हैं। मनोविज्ञ मतलब मनोरोग मतलब उसके पागलों के डॉक्टर, और उन्होंने अपने इस योग्यता को शक्ति द्वारा परंपरागत विमर्श को चुनौती दी, मनोरोगियों को दुरुस्त किया और उनकी इस दक्षता को पागलपन पागलपन के बारे में जो विमर्श था उसे बदल दिया। इस भांति विमर्श के माध्यम से शक्ति का प्रयोग किया जा सकता है। शक्ति और विमर्श एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और इस संबंध में इस संबंध को जोड़ने का काम फूको ने किया। पांचवा पॉइंट देखिए तो फूको विज्ञान के प्रति संशयात्मक दृष्टि से देखते हैं। इस संबंध में उनका उप उपागम अन्य समाज वैज्ञानिकों से भिन्न है। सामान्यतः समाज वैज्ञानिक जिन वस्तुओं से परिचित हैं उनकी तुलना अपरिचित वस्तुओं से करके अपरिचित वस्तुओं को जानने का प्रयास करते हैं। फूको को फूको को यह विधि स्वीकार नहीं है और वे उस इससे उल्टा करते हैं और इस जानकारी के आधार पर परिचित वस्तुओं का व्याख्या करते हैं। फूको का सामाजिक सिद्धांत विशिष्ट इसलिए है कि वे जोश खरोश के साथ हाल में जो मान्यताएँ हैं, धारणाएँ हैं, विश्वास और संरचनाएँ हैं, जो दृश्य है उनका खंडन करते हैं और यह सब इसलिए कि यह परिचित हैं, जो परिचित हैं उसका विरोध करो और इस खंडन के बाद परिचित की ओर वे मुड़ते हैं। फूको ने कामुकता का दृष्टांत दिया है। पिछले ऐतिहासिक कालों में हमेशा कामुकता नहीं थी। इसका विवाह सामाजिक सामाजिक प्रगति के विकास के साथ हुआ है और यही बात पागलपन और अपराधियों के बारे में कही जा सकती है। अपनी पुस्तक आर्कियोलॉजी ऑफ नॉलेज में फूको ने अपने विधि शास्त्रों को रखा है। वे बहुत स्पष्ट हैं कि आज हमारे विश्वास, धारणाओं और मान्यताओं में जो अदृश्य है उस अतीत में खोज कर दृश्य बना दे, बना देना। फूको के सिद्धांतों की धुरी विमर्श है। वे कहते हैं कि पिछले कालों की तुलना में हमारा वर्तमान विमर्श में बहुत बड़ा अंतर आया है। विमर्श का यह बदलाव ही आधुनिक समाज को उत्तर आधुनिक समाज बना देता है। अब हम सत्य को विमर्श से दूसरी तरह से देखते हैं। फूको की बहुत बड़ी समस्या अन्य उत्तर आधुनिकतावादी विचारकों की तरह ज्ञान मीमांसा को थी। वे वे जानना चाहते थे कि ज्ञान का उद्गम क्या है, दूसरे सिद्धांत क्या हैं और इसी खोज में उन्होंने विमर्श की अवधारणा को रखा है। अपने सिद्धांत में व्यक्तिक अध्ययनों में वे ज्ञान और शक्ति के संगठन की चर्चा करते हैं। सामाजिक नियंत्रण के क्षेत्र में शक्ति, ज्ञान और विमर्श की बहुत बड़ी भूमिका है और इसी पर उत्तर आधुनिक समाज का निर्माण होगा। ठीक है, तो देखिए इस प्रकार हम लोग एक यूनिट एक में क्वेश्चन, यूनिट टू में दो क्वेश्चन और यूनिट थ्री में भी और यूनिट फोर में भी लगभग इसमें दो दो क्वेश्चन पागलपन और नौ मार्क्सवादी के बारे में पढ़ा है। तो चलिए देखिए इससे बाहर से कोई क्वेश्चन नहीं आएगा, इसको आप कई बार रिवीजन करिए, इससे इससे ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो देखिए आप ही के लिए सिर्फ इस, इस पर वीडियो बनाया जाता है, तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, तो देखिए मेरा नाम Roshan है। तो चलिए अब अगर आप लोग यहाँ तो वीडियो देखें तो वीडियो में कमेंट करिएगा और बताइए कि किस पे वीडियो बनाना है, किस पे वीडियो चाहते हैं आप। और अभी भी तीन, तीन बाकी है, तीन पेपर, तो क्या उस पर वीडियो आप चाहते हैं तो कमेंट करके बताइएगा। और अगर आप वीडियो देख चुके हैं तो कमेंट करके डन लिख दीजिए। तो चलिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच.